हावडा ब्रीच की सच्चाई दोस्तो भारत में कई ब्रीच मोजूद है लेकिन हावडा ब्रीच की एक अलगी विशिष्टा है जो कलकत्ता की हुगली नदी पर बनाया गया है हावडा ब्रीच भारत के मशूद पुलो में से एक है जो सिर्फ देश में ही नहीं बलकि दुनिया भर में प्रसिद्ध है नमस्का दोस्तों सौगत है आप सभी काज की इस मनोरंजक और इन्फरमेटिव वीडियो में आज हम आपको हावडा प्रिच की सच्चाई के बारे में बताने वाले हैं जिससे हमारी हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँशती रहेगी तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों हावडा प्रिच भारते कलकत्ता में स्तीत है यहाँ प्रिच हमेशा से कलकत्ता का एक पहचान रहा है इस पूल को बने तकरीबन 77 साल हो चुके हैं दूसरे वर्ल्ड वार के समय दिसंबर के 1942 में जपान का एक बम इस प्रिच के नजदिक आगिरा था लेकिन हावडा प्रिच जैसा था वेसा ही खड़ा रहा इस पूल का निर्मान ब्रिटेशों के द्वारा किया गया था साल 1936 में हावडा प्रिच का निर्मान शुरू हुआ और 1942 में यहाँ पूरा हो गया उसके बाद 3 परवरी 1943 को इसे जनता के लिए खोला गया बाद में 1965 में इस ब्रिच का नाम रविंद्र नौट टैगोर के नाम पर इसका नाम रविंद्र सेथू रखा गया कहा जाता है कि इस ब्रिच को बनाने में 26,500 टन स्टील का इस्तमाल किया गया है जिसमें 23,500 टन स्टील की सप्लाई टाटा स्टील ने की थी इस पूल की खास बात यह है कि पूरा ब्रीज महज नदी के दो किनारों पर बने उचे दो पायों पर टिका है जो 280 फिट उचे है हाउडा ब्रीज की और एक खासियत है कि इसे बनाने में स्टील की प्लेटों को जोडने के लिए नट बोल्ट की बजाए धातू से बनी किलो का इस्तमाल किया गया है इस ब्रीज के टावर की उचाई 82 मिटर इतनी है हाउडा ब्रीज की लंबाई 2313 फिट इतनी है और इसकी उचाई 279 फिट इतनी है और इसी के साथ इस ब्रीज की चोड़ावी 71 फिट है हाउडा ब्रीज पर हर रोज एक लाग से देड़ लाग गाडिया गुजरती है पांच लाग से ज्यादा पैदल यातरी इस पर चलते हैं गर्मियों के दिनों में इसकी लंबाई करीबन तीन फिट तक बढ़ जाती है क्यूंकि अधिक तापमान की वज़े से दातू पिगल हाउडा ब्रीज दुनिया का छटा सबसे लंबा पूल है इस पूरे ब्रीज को पेंट करने के लिए 26,500 लीटर पेंट की खबत होती है जिसमें लगबख 65,000,000 रुपेयों का खर्च होता है माना जाता है कि हाउडा ब्रीज की कोई चावी थी जिसे अंग्रोजों ने भारत को नहीं दी पहले कहा जाता था कि इस चावी से ब्रीज को बड़े सामदरिक जहांजों की लिए दो भागों में खोला जाता था लेकिन इन बातों का कोई प्रमान नहीं है इस ब्रीज का रहस ये भी है कि ब्रीज की इंजिनियर ने कहा था कि यहां पुल 12 बजे नश्ट हो आउड़ा ब्रीज की हमारी इंफॉर्मिशन आपको कैसे लगी यह हमें कमेंट करकर जरूर बताए और हाँ दोस्तों हमारी इंटरस्टिंग इंफॉर्मिशन आपको पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूले मिलते हैं ऐसी ही मनुरंजक और इंफॉर्मेट वीडियो के साथ